हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 25 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है हिंदी। ये वर्कशीट 22 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट अकबरी लोटा। वह पानी तो ज़रूर लाई पर गिलास लाना भूल गई थी। तो बेटा पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि लाला झाऊ लाल, मतलब उनकी आर्थिक हालत तो ठीक ठाक थी, उनकी वाइफ उनसे ढाई सौ रुपये मांगती है, तो वो अपनी वाइफ से प्रॉमिस कर लेते हैं कि मैं तुम्हें ढाई सौ रुपये दे दूंगी, क्योंकि उनकी वाइफ कहती है कि अगर तुम मुझे पैसे नहीं दोगे तो मैं अपने भाई से मांग लेती हूँ। तब जो लाला झाऊ लाल थे उनकी इज्जत पर बात आ जाती है और वो उनसे कहते हैं कि तुम्हें सातवें दिन मैं पैसे ज़रूर दूंगा। लेकिन धीरे धीरे दो तीन दिन बीत जाते हैं और पैसों का इंतज़ाम नहीं हो पाता है, तो झाऊलाल को थोड़ी चिंता होनी शुरू हो जाती है। तो झाऊलाल छत पर घूम रहे होते हैं, वो अपनी नौकर से पानी मंगवाते हैं और उनकी वाइफ, नौकर की बजाय उनकी वाइफ पानी लेकर आती है। तो आइए आगे की देखते हैं वर्कशीट में। पानी तो ज़रूर लाई पर गिलास लाना भूल गई थी। उनकी वाइफ पानी तो लेकर आई बट लोटे में पानी लेके आई, गिलास लाना भूल गई। केवल लोटे में ही पानी वह प्रकट हुई, केवल लोटे में पानी लिए वह प्रकट हुई। फिर लोटा भी संयोग से वह जो अपनी बेढंगी सूरत के कारण लाला झाऊलाल को सदा से नापसंद था। अब जो उनकी वाइफ थी पानी भी ऐसे लोटे में लेके आई जो बेढंगा था, मतलब बहुत पुराना सा था और बेढंगी सूरत, मतलब जिसकी अच्छा सा देखने में अच्छा नहीं लग रहा था, तो ज-, लाला झाऊलाल को जो शुरू से ही पसंद नहीं था उस लोटे में लेके आई। था तो नया पर साल दो साल का ही बना हुआ, कुछ ऐसी ढ-, गढ़न उसे लोटे की थी जो उसका बाप डमरू माँ चिलम लग रही हो। मतलब कि वो कह रहे हैं यहाँ पे लोटे की खासियत के बारे में बताया जा रहा है बेटा कि लोटा था तो नया लेकिन उसकी गठन मतलब उसको बनाया ऐसे तरीके से गया था कि उसका बाप तो मतलब उसके फादर ऐसा लग रहा कि डमरू, आधी उसकी डमरू जैसी शक्ल हो रही थी और आधी चिलम जैसी हो रही थी। लाला ने लोटा ले तो लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे, अदब मतलब इज्जत करते थे, मानना ही चाहिए, इसी को सभ्यता कहते हैं। जो पति अपनी पत्नी का न हुआ वह पति कैसा। फिर उन्होंने यह भी सोचा कि लोटे में पानी दे तब भी गमिन्नत है, अब अगर चू कर देता हूँ तो बाल्टी में भोजन मिलेगा, तब क्या करना बाकी रह जाएगा। तो देखो यहाँ पे बात बताई जा रही है यहाँ का कि देखो उन्होंने क्या किया अभी प-, अदब से, क्योंकि वो इज्जत करते थे अपनी वाइफ की, इसलिए उन्होंने लोटा ले लिया, उन्हें पसंद नहीं था फिर भी उन्होंने लोटा ले लिया। अब कहा दिया अगर, अगर वो लाल झाऊलाल अगर कुछ कह देते हैं तो वो कहते हैं कि वाइफ गुस्सा हो जाएगी और जो लोटा तो छोड़ो, जो खाना है जो भोजन है वो भी किसमें मिलेगा, बाल्टी में मिलेगा, फिर क्या बाकी रह जाएगा। और सबसे बड़ी बात उनको ये डर था कि उन्होंने प्रॉमिस किया हुआ है और वो प्रॉमिस वो निभा पा नहीं रहे हैं, इसलिए वो अंदर से थोड़े डरे हुए थे। लाला अपना गुस्सा पीकर पानी पीने लगे।
उस समय वे छत की मुंडेर के पास ही खड़े थे। जिन बुजुर्गों ने पानी पीने के संबंध में यह नियम बनाया कि खड़े होकर पानी न पिए, सोते समय पानी न पिए, दौड़ने के बाद पानी न पिए, उन्हें पता कभी नहीं, उन्हें पता कभी नहीं कभी यह नियम भी बनाना या नहीं कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी न पियो। देखो क्या कहा जा रहा है कि अब यहाँ पे जल जो लाला झाऊ लाल थे वो वैसे ही इतने गुस्से में थे, उन्हें इतना मतलब गुस्सा आ रहा था कि पैसे का इंतजाम नहीं हो रहा है, ऊपर से उनकी वाइफ ऐसे लोटे में पानी ले आई जो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। तो वो कह रहे हैं कि उस समय वे छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी पी रहे थे। जिन बुजुर्गों ने पानी के संबंध में ये नियम बनाया, वो आप मनी मनी बात करें कि कुछ बुजुर्गों ने क्या कहा है, पानी से संबंधित नियम बनाया है कि हमें खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए, सोते समय पानी नहीं पीना चाहिए, दौड़ने के बाद पानी नहीं पियो। उन्होंने पता नहीं कभी यह नियम भी बनाया या नहीं, वो पूछे भी उन्होंने कभी यह बनाया भी है कि नहीं बनाया कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी न पियो। जान पड़ता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों को कुछ नहीं कहा। मतलब अब देखो ये कह रहे हैं कि भाई उन्होंने ही तो बुजुर्ग लोग कहते हैं कि खड़े होकर पानी मत पियो, सोते समय पानी मत पियो, दौड़ने के बाद पानी मत पियो, तो क्या पता शायद उन्होंने कभी ये भी नियम बना दिया होगा कि मुंडेर के पास खड़े होकर पानी ना पियो। मतलब ये सब अपने मन ही मन में सोच रहे थे। आगे देखो क्या कहा है, लाला झाऊ लाल मुश्किल से एक दो घूटी पानी पिया होगा, न जाने कैसे उनका हाथ हिल उठा और लोटा छूट गया। अब देखो क्या कह रहे हैं कि वो पानी, एक तो उनको वैसे ही पस, जब हम कोई काम बिना अपनी मर्जी के साथ करते हैं तो वो ऐसा ही होता है। वो एक दो घुट उन्होंने पानी पिया और अचानक उनके हाथ से हाथ हिल गया और लोटा छूट गया। लोटे के दाएं देखा दाएं देखा ना बाएं, वह नीचे गली की ओर चल पड़ा। अपने वेग से उल्का जो लजाता हुआ वह आंखों से ओझल हो गया। देखो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, मतलब इतने वर्ड्स यूज़ कर दिए उन्होंने कि अब लोटा था, अब सीढ़ी से गड़गड़ गड़ करते हुए वो नीचे गिर गया और वो नीचे गली की ओर चल पड़ा और अपने वेग से उल्का जो लजाता हुआ वह आंखों से ओझल हो गया। मतलब वो इतना लुढ़क लुढ़क के इतना दूर चला गया कि आंखों से ओझल हो गया, मतलब गायब हो गया। किसी ज़माने में न्यूटन के किसी खुराफाती ने पृथ्वी के आकर्षण शक्ति का नियम एक चीज़ ईजाद की थी, कहना न होगा कि यह सारी शक्ति इस लोटे के पक्ष में ही थी। देखो क्या कहा गया है कि अब जब लोटा, देखो ये आप लोगों को पता है कि हमारे हाथ से कोई भी चीज़ छूटती है तो वो हमेशा नीचे की तरफ जाती है, है ना। तो यही वो कह रहे हैं कि वहाँ यहाँ पे जो न्यूटन थे उन्होंने एक नियम दिया था, साइंस में आप पढ़ेंगे, आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे बेटा कि साइंस में जो न्यूटन थे उन्होंने एक गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था कि कोई भी चीज़ है जो धरती है, हमारी अर्थ है, उसे अपनी तरफ आकर्षित करती है, इसे हम न्यूटन का नियम कहते हैं। तो उन्होंने यहीं पे यही कहा है कि किसी ज़माने में न्यूटन के नाम पर खुराफाती ने पृथ्वी के आकर्षण शक्ति के नाम पर एक चीज़ ईजाद की थी जिसे हम गुरुत्वाकर्षण नियम कहते हैं। ईजाद मतलब खोज की थी। कहना ना होगा कि ये सारी शक्ति उस लोटे के पक्ष में ही थी, क्योंकि लोटे ने, अर्थ ने क्या किया, ज़मीन ने क्या किया, लोटे को अपनी तरफ खींच लिया था। तो यहाँ पे ये समझाया गया है। देखिए यहाँ कुछ वर्ड दिए गए, अबद, अदब, अदब मतलब लिहाज करना, मतलब अदब, अदब से करना, लिहाज करना। गड़न मतलब बनावट, ओझल मतलब गायब होना, खुराफाती शरारती, खुराफाती का मतलब शरारती, और ईजाद का मतलब है खोज। ठीक है स्टूडेंट, अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर।
तो आइए करते हैं क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, लाला झाऊ लाल ने लोटा पसंद न होते हुए भी अपनी पत्नी से क्यों ले लिया? क्योंकि वो अपनी पत्नी की बहुत इज्जत करते थे और और क्या था कि मतलब उनको मतलब कुछ कहकर वो बुरा लग जाए वो ऐसा नहीं चाहते थे, इसीलिए लाला झाऊ लाल ने लोटा पसंद न होते हुए भी अपनी पत्नी के हाथ से लोटा ले लिया था। तो आइए करते हैं आंसर नंबर वन। तो देखिए बेटा आंसर नंबर वन, लाला झाऊ लाल की पत्नी एक बेढंगे लोटे में पानी लाई थी जो लाला जी को बिल्कुल पसंद नहीं आया। लाला जी को क्या था, बिल्कुल पसंद नहीं था भी लिख सकते हैं, आया लिख दीजिएगा, यहाँ पे था कर दीजिएगा, ठीक है, बिल्कुल पसंद नहीं था। लाला झाऊ लाल की पत्नी एक बेढंगे लोटे में पानी लाई जो लाला जी को बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन लाला जी अपनी पत्नी की बहुत इज्जत करते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी पत्नी के हाथ से लोटा ले लिया था। तो देखो क्या कहा गया, क्यों उन्होंने ले लिया, हालांकि उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। लाला झाऊलाल की पत्नी बेढंगे लोटे में पानी लाई थी जो लाला जी को बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन लाला जी अपनी पत्नी की बहुत इज्जत करते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी पत्नी के हाथ से लोटा ले लिया था। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू। देखिए बेटा प्रश्न नंबर टू देखते हैं हम। आपके विचार में बुजुर्गों ने पानी पीने संबंधित क्या क्या नियम बनाए हुए हैं? तो देखो बहुत अच्छे से दिया गया बेटा क्या क्या नियम बनाए हैं। सिर्फ ये नियम बनाए हैं कि खड़े खड़े पानी न पिए, सोते समय पानी न पिए। यहाँ पे लिख दीजिएगा बुजुर्गों ने, यहाँ से आंसर नंबर टू आ जाएगा। बुजुर्गों ने पानी के संबंध में नियम नियम बनाए हैं कि खड़े खड़े पानी न पिए, सोते समय पानी न पियो, दौड़ने के बाद पानी न पियो। तो ये नियम बनाए, लेकिन वो ये सोचे थे कि क्या पता ये नियम भी बना दिया हो कि मुंडेर के पास खड़े होकर पानी ना पियो, ऐसा कोई नियम नहीं था, लेकिन वो सोचते थे कि क्या पता उन्होंने ऐसा कुछ नियम भी बना दिया हो। तो अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर थ्री बेटा, आप न्यूटन के विषय में जानते हैं, तो उनके बारे में क्या जानते हैं वो लिखना है यहाँ पे। आप न्यूटन के नियमों के विषय में क्या जानते हैं लिखिए। तो आइए करते हैं आंसर नंबर तीन। तो देखो न्यूटन के नियम के विषय में बताना है कि न्यूटन ने क्या नियम दिए थे। बेटा न्यूटन ने तीन नियम दिए थे, जो न्यूटन के नियम है प्रथम, द्वितीय, तृतीय, तीन नियम दिए थे, जिसके अंदर से जो प्रथम नियम है उसमें ये कहा गया था कि अगर कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है, अगर कोई वस्तु रुकी हुई है, अगर कोई वस्तु रुकी हुई है तो वह हमेशा रुकी हुई अवस्था में रहेगी अगर उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। मतलब अगर हम उसे गतिशील बनाना है तो हमें बाह्य बल लगाना होगा, और अगर कोई वस्तु विराम गतिशील है तो वह गतिशील रहेगी जब तक कि उसे कोई बाह्य बल रोकेगा नहीं। तो ये था न्यूटन का प्रथम नियम, ये था न्यूटन का प्रथम नियम। तो आज हम सिर्फ प्रथम नियम के बारे में यहाँ पर समझेंगे। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए बेटा आंसर नंबर तीन, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह तब तक विराम अवस्था में बनी रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। तो क्या हो जाएगा, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार तो आंसर नंबर तीन देखिए बेटा, न्यूटन के गति के प्रथम नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है, स्थिर बेटा प्रथम नियम है, तृतीय नियम नहीं है। प्रथम नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह तब तक विराम अवस्था मतलब स्थिर अवस्था में बनी रहेगी जब तक कि कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। जैसे कि अगर एक बॉल है, जब तक आप उसे धक्का नहीं मारोगे, उस पर बाह्य बल नहीं लगाओगे तो वो क्या है, स्थिर अवस्था में बनी रहेगी। तो ये है न्यूटन का नियम। तो आप यूँ भी लिख दीजिए कि न्यूटन की गति के नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह तब तक विराम अवस्था में बनी रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। तो आइए अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। प्रश्न नंबर फोर देखिए बेटा क्या कहा गया है, गतिविधि दी गई है यहाँ पे। क्या आपकी रसोई में कुछ ऐसे बर्तन हैं जो आपको नापसंद है? बर्तनों के नाम के साथ उनके नापसंद होने का कारण भी लिखिए। तो क्या ऐसे कोई बर्तन है आपकी रसोई में जो आपको पसंद नहीं है? तो कई बार बेटा कुछ पुराने बर्तन हो जाते हैं ऐसे जो थोड़े से टूट जाते हैं या जिनके किनारे थोड़े से टूट जाते हैं, है ना, तो वो हमें, या कभी वो गिर गए, उनकी शक्ल थोड़ी शेप चेंज हो गई जिसकी वजह से वो हमें नापसंद होते हैं। तो आइए करते हैं आंसर नंबर फोर। तो देखिए बेटा आंसर नंबर फोर, रसोई के पुराने बर्तन जैसे कि थाली, कटोरी, गिलास जिनके किनारे टूट गए हों या जो दबकर टेढ़े मेढ़े हो गए हों, वह मुझे पसंद नहीं है क्योंकि वे देखने में अच्छे नहीं लगते और उनसे हाथ पर चोट लगने का डर भी रहता है। तो कुछ बर्तन हो जाते हैं जो पुराने हो जाते हैं, टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, तो वो मुझे अच्छे नहीं लगते। अगर आपकी रसोई में कोई ऐसा बर्तन है जो आपको अच्छा नहीं लगता, काले हो गए हों या जिस भी रीज़न से, तो आप उनको यहाँ पर लिख सकते हैं। तो मुझे वो पसंद नहीं है क्योंकि वो देखने में अच्छे नहीं लगते और हाथ पर चोट लगने का डर भी रहता है। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.